राश्ट्रिय शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशद के केंद्रिय शेक्षिक प्राध्योगी की संस्थान द्वारा प्रस्तुत है श्रिंखला कविता मंजरी इस श्रिंखला में सुनते हैं सुप्रसिध कवी विश्णु खरे की कविता एक कम 1947 के बाद से इतने लोगों को इतने तरीकों से आत्ब नर्भर माला माल और गतिशील होते देखा है कि अब जब आगे कोई हाथ पहलाता है पच्चिस पैसे एक चाए या दो रोटी के लिए तो जान लेता हूँ मेरे सामने एक इमानदार आत्मी औरत या बच्चा खड़ा है मानता हुआ कि हाँ मैं लाचार हूँ कंगाल या कोड़ी या मैं भला चंगा हूँ और कामचोर और एक मामूली धोखे बास लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परिशानी या गुस्से पराश्रत तुम्हारे सामने बिलकुल नंगा, निरलज्ज और निराकांक्शी मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंद्वी या हिस्सेदार नहीं मुझे कुछ देकर या न देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तु निश्चन्त रह सकते हो मुझे कुछ देकर या न देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तु निश्चन्त रह सकते हो सत्य जब हम सत्य को पुकारते हैं जब हम सत्य को पुकारते हैं तो वहां हमसे परेहटता जाता है जैसे गुहारते हुए युधिष्ठर के सामने से भागे थे विदुर और भी खने जंगलों में सत्य शायद जानना चाहता है सत्य शायद जानना चाहता है कि उसके पीछे हम कितनी दूर तक भटक सकते हैं कभी दिखता है सत्य और कभी ओजल हो जाता है और हम कहते रह जाते हैं कि रुको ये हम है चैसे धर्मराज के बार बार दुहाई देने पर कि ठहरिये स्वामी विदुर ये मैं हूँ आपका सेवक कुंतिनंदन युधिष्ठर वे नहीं ठिठकते हैं कभी दिखता है सत्य और कभी ओजल हो जाता है और हम कहते रह जाते हैं कि रुको ये हम है रुको ये हम है जैसे धर्मराज के बार बार दुहाई देने पर कि ठहरिये स्वामी विदुर ये मैं हूँ आपका सेवक कुंतिनंदन युधिष्ठर वे नहीं ठिठकते हैं वे नहीं ठिठकते यदि हम किसी तरह युधिष्ठर जैसा संकल्प पा जाते हैं तो एक दिन पता नहीं क्या सोच कर रुकी जाता है सत्य लेकन पलट कर सिर्फ खड़ा ही रहता है वह द्रणिश्चई अपनी कहीं और देखती द्रिष्ठी से हमारी आँखों में देखता हुआ अंतिम बार देखता सा लगता है वह हमें और उसमें से उसी का हलका सा प्रकाश जैसे आकार समा जाता है हमें जैसे शमी व्रिक्ष के तने से टिक कर ना पहचानने में पहचानते हुए विदुर ने धर्मराज को निर्निमेश देखा था अंतिम बार और उनमें से उनका आलोक थीरे थीरे आगे बढ़कर मिल गया था युदिश्ठर में सिर्जुकाए निराश लोटते हैं हम कि सत्य अंत तक हमसे कुछ नहीं बोला हाँ हमने उसके आकार से निकलता वह प्रकाश पुंच देखा था हम तक आता हुआ वह हममें विलीन हुआ या हमसे होता हुआ आगे बढ़ गया हम कह नहीं सकते हम कह नहीं सकते ना तो हम में कोई स्पुरण हुआ और ना ही कोई ज्वर किन्तु शेश सारे जीवन हम सोचते रह जाते हैं कैसे जाने कि सत्य का वह प्रतिभिंब हम में समाया या नहीं हमारी आत्मा में जो कभी-कभी दमक उठता है क्या वह उसी की छुवन है जैसे विदुर कहना चाहते तो वही बता सकते थे सूचाओगा माथे के साथ अपना मुकुट नीचा किये युधिश्चर ने खांडव प्रस्थ से इंद्र प्रस्थ लोटते हुए खांडव प्रस्थ से इंद्र प्रस्थ लोटते हुए अभी आप सुन रहे थे ये कविता विशे विशेशग्य डॉक्टर लाल्चंद राम, संयोजन डॉक्टर अभे कुमार, कविता वाचन सुचित्र गुप्ता, ध्वन्यंकन बटिलैंग लिंग्डो, निर्माण सहयोग विमलेश चौधरी, ध्वनी संपादन एवं निर्माण वंधना अरिमर्दन ये कारेक्रम C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत के सौजन्य से प्रस्तुत किया गया कारेक्रम C.I.E.T. N.C.E.T.